हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल Tadka Point पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं दाल मखनी, जिसे बनाने के लिए मैंने साबुत काली उड़द को रात को ही भिगो दिया था। उसके साथ मैंने आधा कटोरी राजमा को भी भिगोया था। इसे मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है। कुकर में ट्रांसफ़र करने के बाद मैंने इसमें डाला है दो प्याज, दो टमाटर और लहसुन। मैंने टमाटर और प्याज को मोटा मोटा ही कट किया है। इसमें हम सब बेसिक स्पाइसेस को मिला देंगे। कुकर को बंद करके पाँच विसल आने तक हमें दाल को पकाना है। पाँच विसल आने पर मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और कुकर को खोल लिया है। दाल हमारी पक चुकी है। मैशर से हम पूरी दाल को मैश कर देंगे। इस तरह से बनी हुई दाल बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। दाल हमारी गाढ़ी लग रही है। मैं इसमें एक गिलास पानी मिला दूँगी, जिससे दाल का टेक्सचर अच्छा हो जाएगा। तड़के के लिए मैंने लिया है तेल और घी। आप चाहे तो बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें घी डाला है क्योंकि दाल मखनी में बटर का फ्लेवर, क्रीम का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। मैंने इसमें जीरा डाल दिया है। तड़के में मैंने दो चम्मच दाल मखनी मसाला और लाल मिर्ची पाउडर को डालकर हिलाकर फटाफट कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है, जिससे मसाला जले ना। मैंने इसमें आधा कटोरी फ्रेश क्रीम डाला है, जो घर का ही बना हुआ है। मलाई को मैंने फेंट कर फ्रेश क्रीम बनाया है। अब मैं इसमें एक बड़ा चम्मच दही डाल रही हूँ। दही ज़्यादा खट्टा नहीं है। दही से दाल का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। कसूरी मेथी डालकर पाँच मिनट के लिए दाल को पकाएँ। दाल हमारी तैयार है। इस तरह से बनी हुई दाल बहुत ही जल्दी बनती है। गर्मा गर्म दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, लच्छा पराठा, नान के साथ कैसे भी आप खा सकते हैं। बहुत ही अच्छी लगती है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आई तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। दाल को फ्रेश क्रीम से गार्निश करके गर्मा गर्म सर्व करें।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए, आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।